बहुत सारे लोग ये पूछना चाहते हैं कि अगर हम सोशल मीडिया पर रेगुलरली एक्टिव रहते हैं, content marketing करते हैं, तो कितने दिनों में हमारे कितने Followers बढ़ जाएंगे, ये हम पूछना चाहते हैं। और बहुत सारे लोग पूछना चाहते हैं, मेरे स्टूडेंट्स भी पूछना चाहते हैं, बहुत सारे लोग YouTube पर कमेंट करके भी पूछते हैं। कुछ लोग तो मुझे ही ताना मार देते हैं कि भैया तुमने ये वीडियो बनाई थी, पिछले चार दिन में सिर्फ तीस व्यूज़ आए हैं। मैंने उनको रिप्लाई कर दिया, पता नहीं भाई इतने कम क्यों व्यूज़ आए हैं, अगर आपको पता हो तो मुझे भी बता देना, राइट। अब मुद्दे की बात पे आते हैं कि अगर आप रेगुलर content marketing करते हैं तो व्यूज़ कितने आएंगे और Followers कितने आएंगे। भैया देखो, अगर आप बिजनेस ओनर्स हो, मैं आपको बड़े-बड़े Business Accounts दिखा सकता हूँ Facebook पर, ट्विटर पर और Instagram पर, जिनके व्यूज़ आते हैं दिन के दस, आठ, छः, सात। Business Accounts बड़ी-बड़ी कंपनीज़ के, right. So my dear friends, try to understand कि आप एक बिजनेस अकाउंट हो, entertainer नहीं हो, जोकर नहीं हो, तो आपको जो व्यूज़ आएंगे बहुत कम आएंगे। एक चीज़ बिल्कुल क्लियर कर लो, लोग फॉलो भी आसानी से नहीं करेंगे, राइट। अब आप पूछोगे तो फिर हम content marketing करें ही क्यों? My dear friends, जब आप content marketing करते हैं, रेगुलरली अपने ऑडियंस के सामने जाते हैं, तो आपकी Brand Value बढ़ती है। वो Brand Value बढ़ती ही रहती है। आपका सोशल मीडिया ऑप्टिमाइजेशन होता रहता है, आपका एसईओ ऑप्टिमाइजेशन होता रहता है। आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को और गूगल सर्च इंजन को सिग्नल्स देते हो कि आप सुपर एक्टिव हो। जब आप सुपर एक्टिव हो तो आपकी Brand Value और ज़्यादा बढ़ती है। जब आपके स्टूडेंट्स, क्लाइंट्स आपके बारे में सर्च करते हैं तो आप उनको मिल जाते हो, आपके प्रोडक्ट्स उनको मिल जाते हैं, आपकी सर्विसेज उनको मिल जाती हैं, तो वो अपना डिसीजन फटाफट बना लेते हैं आपको पैसे देने का। ये मेरे साथ हो रहा है। मेरे बहुत कम व्यूज़ आते हैं, बहुत कम Followers हैं, बट जब भी लोग आके देखते हैं कि भैया इनकी प्रेजेंस बहुत अच्छी है, वीडियोस बहुत बना रहे हैं, इनका कंटेंट रेगुलरली है, तो उनके दिमाग में एक चीज़ फिक्स हो जाती है कि this person Sunil Chaudhary super active and super active and super helpful. तो वो पैसे देने में बिल्कुल हेजिटेट नहीं करते, राइट। मैंने अभी अभी किसी को समझाया है कि फॉर एग्जांपल जो पर्सनैलिटी हैं डिजिटल दीपक, दीपक कनकराजू, सिद्धार्थ राजशेखर, राजीव तलरेजा, पूजा पुनीत, ब्लेयर सिंगर, ये बड़े-बड़े लोग, इनके कितने सब्सक्राइबर हैं आप गौर से देखिए, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख। आपको लगता है ये बहुत ज़्यादा है? जिस हिसाब से इन्होंने करोड़ों रुपया खर्च कर दिया है पेड एड्स पर। इनकी जो ईमेल लिस्ट है वो पाँच लाख, दस लाख, चालीस लाख तक की इनकी ईमेल लिस्ट है।
उसी ईमेल लिस्ट में से इनके पास तमाम दुनिया के फ्री स्टूडेंट्स हैं, पेड स्टूडेंट्स हैं, उनको दिन रात ये बोलते रहते हैं follow me on Facebook, follow me on YouTube, तब जाके इनके एक लाख सब्सक्राइबर हुए हैं। कहाँ से हुए हैं? सब पेड एड्स के अंदर इकोसिस्टम जो बनाया है उसमें से हुए हैं। तो सबसे पहले तो अपने दिमाग से बिल्कुल निकाल दो कि आपको Followers बढ़ने चाहिए आपके, बिल्कुल इसकी इस मोह माया में पड़ो ही मत आप, बिल्कुल मत पड़ो। This is my true true recommendation to you. मैं बिल्कुल नहीं पढ़ता हूँ इस चक्कर में कि मेरे Followers कितने बढ़ेंगे, राइट। आपके पास पेड सारा सिस्टम आपका पेड है और कुछ है ऑर्गेनिक। तो जो लोग आपकी कम्युनिटी में आते चले जाएंगे उनको आप बोलते चले जाओ कि भैया please follow me on Facebook, please subscribe to my YouTube channel, please follow me on Instagram, please join my this group, and that's it. This is going to happen gradually, slowly, धीरे धीरे, बहुत धीरे धीरे, सब्र रखना पड़ेगा आपको। और ये सब चीज़ें ऐसी हैं, इनके बारे में बिल्कुल सोचना नहीं है आपको। आप एक डिजिटल कोच हो, आप एक बिजनेस ओनर हो, आप एक कंपनी ओनर हो, आपको ये Followers वगैरह के चक्कर में नहीं पड़ना है। आपको सिर्फ इस चक्कर में पड़ना है कि मेरे पास एडमिशन्स आने चाहिए, पेड क्लाइंट्स आने चाहिए, लीड्स आने चाहिए, मेरा बिजनेस ग्रो करना चाहिए। उसके लिए आप content marketing कर रहे हैं, उसके लिए आप पेड एड्स कर रहे हैं, दैट्स इट. Followers की मोह माया मत पड़ो, मैं आपको दिल से बता रहा हूँ। Thank you very much for watching this video.